Hi बच्चा party, this is your educator Shubham Pathak and welcome to the class ten का चहीता चैनल, जहां पे हम class tenth as well as class ninth की biology और एस एस टी पढ़ते हैं। आज आपके life proceses का लेक्चर नंबर थ्री है, यानी कि आखिरी लेक्चर है। प्लीज मेक श्योर कि आप यही वाले लेक्चर्स देखें मेरे चैनल पे या कहीं पे भी आप देखें जब भी लेक्चर्स biology के, तो मेक श्योर करिए कि दो हज़ार तेईस से चौबीस वाले लेक्चर्स देखें। सिमिलरली एस एस टी के भी जब भी आप देखें तो मेक श्योर करिए कि इसके लिए करें, क्योंकि आपका सिलेबस रैशनलाइज हो चुका है। So we don't want you to study from the previous videos but study for the videos that are authentically made for you. तो आज हम क्या करने वाले हैं life proceses में, हमने पिछली दो क्लासेस में न्यूट्रिशन और respiration कर लिया है। अब हमारा बचा है ट्रांसपोर्टेशन बच्चा और हमारे पास बचा है एक्सक्रीशन। हम दोनों के केस में करेंगे, हम प्लांट्स के केस में भी करेंगे और आपका ह्यूमन बींग्स के केस में भी करेंगे, जो भी एन सी ई आर टी का सिलेबस है। और जहां जहां एन सी ई आर टी ने फिशेस का या फिर आपके मैमल्स का या फिर आपके एम्फीबियंस का एग्जाम्पल लिया है, वो भी इसमें इंक्लूड करते हुए चलेंगे। साथ में सेशन के बीच में मैं दूंगी दो तीन होमवर्क क्वेश्चन जो सिर्फ आपकी नॉलेज को टेस्ट करने के लिए है। आप चाहे तो उसका लाइव चैट में आंसर दे सकते हैं या फिर बाद में अगर आप वीडियो देख रहे हैं पेपर से पहले तो कमेंट्स में भी आंसर दे सकते हैं, so that I understand that your concepts are clear. और अगर सेशन को देखने के बाद आपको कोई भी डाउट आता है तो भी आप उनसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। और सेशन अच्छा लगे तो वीडियो लाइक भी कर सकते हैं और बहुत अच्छा लगे तो दोस्तों को भी बता सकते हैं कि शुभम मैम से पढ़ लो biology, है ना। <laughs> चलो स्टार्ट करें live chat, transportation and human beings. Let's start. जिन बच्चों को नीट देना है वो ध्यान से पढ़ें, जिन बच्चों को नीट नहीं भी देना है वो भी ध्यान से पढ़ें, क्योंकि बोर्ड एग्जाम्स के लिए life proceses बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। Top three chapter of our class class ten की साइंस में आता है। Let's start with transportation in human beings. Now first of all, transportation का मतलब क्या होता है? एक चीज को दूसरी एक चीज को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने को ट्रांसपोर्टेशन कहते हैं, जो आप ज्योग्राफी में भी पढ़ते हो, जो आप biology में भी पढ़ते हो। ह्यूमन बींग्स की बॉडी में या किसी भी ऑर्गेनिजम्स की बॉडी में आपको चीजें एक जगह से दूसरी जगह ले जानी पड़ती हैं, चाहे वो ऑक्सीजन ले जाना है, चाहे वो कार्बन डाइऑक्साइड ले जाना है, चाहे वो न्यूट्रिशन ले जाना है, हॉर्मोन्स ले जाने हैं, एंजाइम्स ले जाने हैं। So there has to be transportation of various things. जब हम मेडिसिन भी खाते हैं उसका भी ट्रांसपोर्टेशन हमें करना है ताकि बॉडी अच्छे से फंक्शन करती रहे। So in case of human beings we have a well developed transportation system. Obviously हमारे पास digestion के लिए एक पूरा सिस्टम है, हमारे लिए respiration के लिए एक पूरा सिस्टम है, सो ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी हमारे पास सिस्टम है। अब ट्रांसपोर्टेशन के लिए एक्चुअली हमारे पास दो सिस्टम है। एक है बच्चा ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम जो हमारा प्राइमरी ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है ह्यूमन बींग्स में, और एक है हमारा लिम्फेटिक सिस्टम। आपकी क्लास टेंथ लेवल पे लिम्फेटिक सिस्टम डिटेल में नहीं है, बस लिम्फ मेंशन किया हुआ है, लेकिन वो मैं बता दूं, बहुत बच्चों को ये डाउट रहता है, लास्ट तक भी, पेपर से पहले तक भी ये डाउट रहता है कि लिम्फ आखिर है क्या। तो ह्यूमन बींग्स में दो तरीके के सर्कुलेटरी सिस्टम है, blood circulatory which is the primary, यानी कि सबसे ज्यादा ट्रांसपोर्टेशन और सर्कुलेशन उसी से होता है, और जहां जहां ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम काम नहीं आ पाता है उसके लिए हमारे पास एक सेकेंडरी सर्कुलेटरी सिस्टम है जिसको हम लिम्फेटिक सिस्टम बोलते हैं। तो ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम डिटेल में है, दूसरा वाला डिटेल में नहीं है। So let's talk about blood circulatory system. कोई भी सर्कुलेटरी सिस्टम अगर आप देखोगे, कोई भी ट्रांसपोर्टेशन ऑर्गन या ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम देखोगे ऑर्गेनिजम्स में, तो वो हमारी बॉडी को न्यूट्रिशन के साथ साथ वेस्ट रिमूवल में भी हेल्प करते हैं। आप देखो ना, बॉडी में इतने सारे मेटाबॉलिक प्रोसेसेस चलते रहते हैं, इसमें से कई सारी चीजें जो हम बनाते हैं वो हमें चाहिए नहीं होती है। जैसे हम ब्रीद करते हैं, रेस्पायर करते हैं, तो सेलुलर लेवल पे respiration होता है और सी ओ टू प्रोड्यूस होता है। वो सी ओ टू हमें अपनी बॉडी में रख के फायदा नहीं है, तो हमारे लंग्स जो हैं उसे बाहर निकाल देते हैं। सिमिलरली बॉडी के अंदर जो भी टॉक्सिन्स होते हैं वो ब्लड के थ्रू किडनी तक पहुंचते हैं और किडनी उसे फिल्टर करता है, जो आप एक्सक्रीशन वाले टॉपिक में पढ़ोगे। But just make sure that you understand कि सिर्फ अच्छी चीजों का ट्रांसपोर्ट नहीं हो रहा है बॉडी में, बल्कि जो एक्सक्रीशन का प्रोडक्ट्स है उनका भी ट्रांसपोर्ट होता है सर्कुलेटरी सिस्टम से। मेजॉरिटी ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम के तीन पार्ट्स होते हैं बच्चा। एक होता है सबसे बड़ा सबसे बेहतरीन ऑर्गन जिसे बोला जाता है हार्ट, जो कि है हमारा दिल। ये centre of the blood circulatory system है, क्योंकि हार्ट नहीं होगा तो पूरी बॉडी में पंपिंग नहीं होगी ब्लड की, और पंपिंग नहीं होगी तो ट्रांसपोर्टेशन हो नहीं पाएगा। So it is a muscular organ which pumps the blood throughout the body and it is the central part of the blood circulatory system. दूसरे में आता है ब्लड वेसल्स, हिंदी में बोलूं तो नसें, जो भी आपको ये अपने हाथ में दिखती हैं या यहाँ पे दिखती हैं, कहीं पे भी बॉडी पे थोड़ी थोड़ी नसें दिखती हैं, those are blood vessels. पर सारी ब्लड वेसल एक जैसी नहीं होती हैं, सबको आप ब्लड वेसल्स बोल सकते हो तो, लेकिन ब्लड वेसल्स के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते हैं। आर्टरीज भी ब्लड वेसल्स पे काउंट होती हैं, वेन्स भी होती हैं, और बहुत ही छोटी छोटी माइन्यूट ब्लड वेसल्स जो होती हैं उन्हें आप कैपिलरीज बोलते हो। Don't worry, आगे हम थोड़ा डिटेल में भी पढ़ लेंगे। थर्ड नंबर पे आता है हमारा मीडियम, ट्रांसपोर्टेशन के लिए मीडियम। जैसे अगर आपको अपने घर से दोस्त के घर जाना है तो बस चाहिए, गाड़ी चाहिए, साइकिल चाहिए, बाइक चाहिए, that becomes your transport vehicle और medium, right. Similarly blood circulatory system में the medium which travels through the body and helps in the transportation of various things is known as blood. Blood के अंदर भी अलग अलग चीजें होती हैं, कुछ अलग अलग सेल्स होते हैं, प्लाज्मा होता है, प्लेटलेट्स होता है। हार्ट, ब्लड वेसल्स और ब्लड को हम डिटेल में आगे पढ़ने वाले हैं, लेकिन पहले इनका बाइफर्केशन देख लेते हैं। तो ये चार्ट स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लो, वरना ये फ्री पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल हो जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप इस पीडीएफ को फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेस कर सकते हो। तो तीन तरीके की वेसल्स है हमारे पास, कैपिलरीज, आर्टरीज और वेन्स। और ब्लड के डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं, ब्लड सेल्स हैं, red blood cells, white blood cells आगे पढ़ेंगे, प्लेटलेट्स है और प्लाज्मा है। और हार्ट, हार्ट हमारा मेन ऑर्गन है जो ब्लड को पंप करता है। Now let's start with our blood vessel. सबसे इजी चीज को सबसे पहले पढ़ के खत्म कर देते हैं, ब्लड वेसल्स। तो तीन तरीके की मेनली ब्लड वेसल्स होती हैं बॉडी में, एक होती है आर्टरीज, एक होती है वेन्स, एक होती है कैपिलरीज। सबसे पहले आर्टरीज को देखो, आर्टरीज बहुत पतली होती हैं, मस्कुलर होती हैं और इनका मेन काम होता है, मतलब बॉडी की मोस्टली सारी की सारी आर्टरीज ऑक्सीजन वाला ब्लड कैरी करती हैं हार्ट से पूरी बॉडी के अंदर। समझ गए? तो कोई पूछे आर्टरीज कौन सी हैं तो बोल देना those blood vessels that carry the oxygenated blood away from the heart to each and every part of the body are known as arteries. जो मेन आर्टरी होती है बॉडी की, जो हार्ट से निकलती है और बाद में आके ब्रांच आउट होती है, उसे आप बोलते हो अयोटा। अयोटा हार्ट से निकलती है, आगे जाके पतली पतली आर्टरीज में ब्रांच आउट हो जाती है, right. Since the blood emerges from the heart, एक बात आप खुद सोचो, हार्ट यहाँ पे है, हार्ट हमारे कहाँ पे होता है? You know where the heart is? Heart is here. यहां से आपके पैरों तक, आपके सर तक हर जगह ब्लड जाना है, तो we have to make sure कि ब्लड एक बहुत लंबा डिस्टेंस ट्रैवल करे हमारी बॉडी में। जितने लंबे आप हो गए उतना ज्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ेगा। इसीलिए जो आर्टरीज हैं वो बहुत हाई प्रेशर से ब्लड फेंकती हैं, क्योंकि उन्हें पूरी बॉडी में ब्लड सर्कुलेट करना होता है। इसीलिए आर्टरीज अगर आप देखोगे तो उनकी वॉल थिक होंगी, क्योंकि अगर पतली पाइप होगी और बहुत हाई प्रेशर से पानी उसमें से गुजरेगा तो पाइप के फटने के चांसेस हैं। हम नहीं चाहते कि हमारी जो आयोटा है या आर्टरीज हैं वो फटे, right, but at the same time हम चाहते हैं कि ब्लड पूरी बॉडी में अच्छे से सर्कुलेट हो जाए। इसीलिए आर्टरीज के पास थिक इलास्टिक वॉल्स होती हैं, राइट। एक एक्सेप्शन है आर्टरीज का, वैसे तो सारी आर्टरीज ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती हैं, बट एक लौता एक्सेप्शन जो है हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम में वो है पल्मोनरी आर्टरी, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है लंग्स तक। आगे जब हम डबल सर्कुलेशन पढ़ेंगे आपके चैप्टर में, हार्ट वाले टॉपिक में, तो ये पॉइंट आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। बट अभी के लिए आप रट्टा मारना है तो रट्टा मार लो that all arteries carry oxygenated blood except for pulmonary artery. Next हमारे पास आता है veins. Veins are those blood vessels जो डीऑक्सीजनेटेड, या फिर आप बोल सकते हो ऐसा ब्लड जिसमें ऑक्सीजन की कमी या नहीं होता है ऑक्सीजन, वो कैरी करती हैं to the heart. The blood vessels that carry deoxygenated blood to the heart, not away from the heart, to the heart are known as veins. तो ये सारा का सारा खून कहां से लाती हैं? ये बॉडी में से लाती हैं। हमारी बॉडी में जो सबसे मेन when है उसका नाम है वीना कावा। एक सुपीरियर वीना कावा होती है, वो हमारे हेड और नेक वाले एरिया से ब्लड लेके आती है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके आती है हार्ट में। और एक इंफीरियर वीना कावा होती है जो बॉडी के लोअर पार्ट में से ब्लड लेके आती है हार्ट में। बट आप देख रहे हो कि सारी की सारी वेसल्स जो हैं, ये वेन्स जो हैं, वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती हैं। यहाँ पे भी एक एक्सेप्शन है बच्चा, उसका नाम है पल्मोनरी वेन, जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है। तो दोनों में पल्मोनरी पल्मोनरी आगे लगा देना, वो हैं आपके एक्सेप्शंस। फिर आती है कैपिलरीज। आर्टरीज और वेन्स जो होती हैं, इनका जो रेडियस होता है, जो ल्यूमन होता है, वो थोड़ा मोटा होता है, तो ये सारी टिश्यूज में, सारे सेल्स में नहीं पहुंच पाती हैं। जैसे आप respiration वाले पार्ट में पढ़ के आए हो कि एल्वियोलाई के आसपास ब्लड कैपिलरीज होती हैं, आप digestion वाले पार्ट में पढ़ के आए हो कि विल्लाई के आसपास ब्लड कैपिलरीज होती हैं, क्योंकि जहां पे भी सिंपल डिफ्यूजन से आप चाहते हो ना कि चीजें आर पार निकल जाएं, वहां पे आपको वेन्स और आर्टरीज की नहीं बल्कि कैपिलरीज की जरूरत है। तो कैपिलरीज का काम होता है वेन्स और आर्टरीज के बीच में जो जगह हो उसे फिल करना, बेसिकली उन्हें कनेक्ट करना। इनकी जो वॉल होती है वो बहुत पतली होती है, इसीलिए इनमें से सिंपल डिफ्यूजन होने के चांसेस बहुत बेहतर होते हैं as compare to arteries and veins. तो सिंपल डिफ्यूजन जहां पे भी आपको देखने को मिलेगा, चाहे वो विल्लई है चाहे वो एल्वियोलाई है, वहां पे आपको कैपिलरीज दिखेंगी ज्यादा और आर्टरीज और वेन्स नहीं दिखेंगी। ठीक है जी, समझ आ गया इतना? तो तीन तरीके की नसें हैं, arteries, veins and capillaries. Now let's talk about the heart. Heart हमारा क्या होता है? मेन ऑर्गन होता है सर्कुलेटरी सिस्टम का, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम का, मस्कुलर ऑर्गन होता है। हमारी मुट्ठी जितना बड़ा होता है, बोले तो बारह से सोलह सेंटीमीटर जितना बड़ा हो सकता है हमारा दिल। Because blood के अंदर, सॉरी because हमारे हार्ट के अंदर वो वाला खून भी ट्रैवल करता है जिसमें ऑक्सीजन होता है, और वो वाला खून भी ट्रैवल करता है जिसके अंदर ऑक्सीजन नहीं बल्कि कार्बन डाइऑक्साइड होता है। इसीलिए ह्यूमन बॉडी के अंदर ब्लड के चेम्बर्स होते हैं। चेम्बर्स का मतलब कमरे होते हैं। अब देखो, अब सब कुछ एनर्जी रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है। आप रेप्टाइल्स देखते हो, एम्फीबियंस देखते हो, यानी बर्ड्स देखते हो, रेप्टाइल्स देखते हो, उनकी एनर्जी रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा नहीं होती है, होती है अच्छी खासी, लेकिन ह्यूमन बींग्स जितनी एनर्जी रिक्वायरमेंट नहीं होती है। ऑन the other hand अगर आप फिशेस देखते हो तो उनकी एनर्जी रिक्वायरमेंट बहुत ही कम होती है। तो डिपेंडिंग अपॉन कि एक ऑर्गेनिज्म कितना कॉम्प्लेक्स मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है और डिपेंडिंग अपॉन कि उस ऑर्गेनिज्म की एनर्जी नीड्स कितनी ज्यादा हैं, ब्लड के चेम्बर्स बढ़ते जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल फिशेस के अंदर सिर्फ और सिर्फ दो चेम्बर्स होते हैं, दो कमरे होते हैं हार्ट के। एम्फीबियंस के अंदर, रेप्टाइल्स के अंदर तीन चेम्बर्स होते हैं, ह्यूमन बींग्स के अंदर चार चेम्बर्स होते हैं। तो ये कमरे बनाने से क्या होता है? ये कमरे बनाने से सेपरेशन होता है। डीऑक्सीजनेटेड और ऑक्सीजनेटेड ब्लड हमारी बॉडी में मिक्स ना हो, क्योंकि अगर गलती से मिक्स हो गया ऑक्सीजन वाला और कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड, तो हमारे सेल्स तक ऑक्सीजन पहुंचने का जो कार्यक्रम है वो थोड़ा सा डिले हो जाएगा। वो डिले हो जाएगा तो सेलुलर respiration एफिशिएंट नहीं हो पाएगा, और सेलुलर respiration एफिशिएंट नहीं होगा तो ए टी पी से एनर्जी प्रोड्यूस नहीं हो पाएगी, right? So you get my point that to make sure that oxygenated and deoxygenated blood are not mixed together because of our human beings high energy requirements, we have four chambered heart. ठीक है, चलो अब स्ट्रक्चर देख लेते हैं। हार्ट के चार चेम्बर्स हैं, यानी कि चार वॉल्व है, दो ऊपर वाले दो नीचे वाले। मैं डायग्राम के साथ दिखाती हूँ, आपको अच्छे से समझ आएगा। जो हम छोटी क्लासेस में या हम ग्रीटिंग कार्ड्स में वैलेंटाइंस डे के दिल बनाते हैं, दिल वैसा नहीं दिखता है, दिल ऐसा दिखता है। ऊपर के दो घर हो गए और नीचे के दो घर हो गए। नीचे वाले घरों को बोल दिया आपने वेंट्रिकल और ऊपर वाले कमरों को बोल दिया आपने आर्ट्रियम, ठीक है। और पार्टीशन कर दो हार्ट का दो साइड से, तो left atrium, right left ventricle, right atrium, right ventricle. तो चार चेंबर है हमारे हार्ट के और इन सारे चेंबर्स में वॉल्व भी लगे होते हैं। वॉल्व का मतलब जैसे नलका होता है ना, नलके को आप खोलते हो तो पानी बहता है, उसी तरीके से बैक फ्लो कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे वॉल्व लगे हुए होते हैं। ये थोड़ी एक्स्ट्रा नॉलेज है, क्लास इलेवेंथ के लेवल की नॉलेज है। अगर आप पढ़ना चाहते हो, नीट में इंटरेस्टेड हो तो ध्यान दो, otherwise you can skip this part. So left atrium मतलब आर्ट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में जो वॉल्व्स होते हैं उन्हें mitral valve and tricuspid valve बोला जाता है। आप देख रहे हो कि लेफ्ट साइड पे मिट्रल वॉल्व है, यानी लेफ्ट आर्ट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में मिट्रल वॉल्व है, और राइट आर्ट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में ट्राइकस्पिड वॉल्व है, right. On the other hand जो वेन, जो ब्लड वेसल ब्लड कैरी करती है हार्ट से या ब्लड लेके आती है हार्ट में, वहां पे भी वॉल्व लगे होते हैं। तो जो आयोटिक वॉल्व होता है, they are between left ventricle and aorta, and pulmonic valve होता है, they are between ventricle and pulmonary artery. तो इस तरीके से वॉल्व होते हैं हमारे हार्ट में, but you don't have to concern yourself here. ये वॉल्व का काम होता है कि ब्लड बैकफ्लो ना आए, हम चाहते हैं कि ब्लड जिस डायरेक्शन में जाना है उसी डायरेक्शन में जाए, तो ये उस ब्लड फ्लो के बैकफ्लो को कंट्रोल करने के लिए होते हैं। This is a typical typical structure of human heart. Please remember, human heart का जो साइज है वो हमारी मुट्ठी बराबर होता है, फिस्ट बराबर होता है। Now let's see बच्चों, जो हमारी बॉडी में सर्कुलेशन होता है, खून का जो सर्कुलेशन होता है, सर्कुलेटरी सिस्टम है, जिसका मेन ऑर्गन हमारा हार्ट है, उससे हमारा लंग भी कनेक्टेड है। Because आप सोच के देखो ना, हमारा जो ऑक्सीजन है वो तो बाहर से आ रहा है, एनवायरमेंट से आ रहा है, और ऑक्सीजन कैसे आ रहा है? हम सांस ले रहे हैं तो ऑक्सीजन आ रहा है, right. One second, is my live stream working और नॉट? आजकल बहुत डर लगता है। हाँ, सो, हम जो बाहर से सांस ले रहे हैं ऑक्सीजन तो उसमें से आ रहा है, और ऑक्सीजन एल्वियोलाई के आसपास की कैपिलरी से ब्लड में चला गया। तो बेसिकली ऑक्सीजन रिच ब्लड जो होता है वो लंग से सबसे पहले हार्ट के लेफ्ट साइड पे आता है। रट लो, ऑक्सीजन रिच खून लंग से लेफ्ट साइड पे आएगा आपके हार्ट पे, और कौन रिसीव करेगा? ऊपर वाले कमरे में आएगा सबसे पहले। ऊपर वाला कमरा कौन सा होता है? Left atrium. तो लंग से सीधे ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहां आ रहा है? लेफ्ट आर्ट्रियम में, राइट। अब देखो डायग्राम, समझ आया? Step number one, ये मान लो लंग्स है, तो लंग्स से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आया आपका लेफ्ट आर्ट्रियम के अंदर, राइट। अब स्टेप टू में क्या होगा कि ये लेफ्ट आर्ट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा और ये लेफ्ट वेंट्रिकल रिलैक्स हो जाएगा कि हाँ दे दे भाई मुझे जितना खून देना है दे दे। तो लेफ्ट वेंट्रिकल जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट करेगा वैसे ही सारा खून चला जाएगा आपका लेफ्ट लेफ्ट आर्ट्रियम जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट करेगा वैसे ही सारा खून चला जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल में, लेफ्ट वेंट्रिकल में चला गया। स्टेप थ्री में क्या होगा? स्टेप थ्री में लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, यहां से कॉन्ट्रैक्शन होगी, कॉन्ट्रैक्शन होगी तो इसके अंदर जो ब्लड भरा हुआ है उस पर प्रेशर बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा तो ये लेफ्ट वेंट्रिकल को छोड़ के जाने की कोशिश करेगा, राइट, ऑक्सीजनेटेड ब्लड ही है। थर्ड स्टेप में एल वी यानी कि लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है और वो पूरी बॉडी में ब्लड फैलाता है। इसीलिए सबसे हाई प्रेशर जो है ना बच्चा ब्लड में, वो तभी क्रिएट होता है जब आपका लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है, क्योंकि उसका फंक्शन है कि पूरी बॉडी के हर एक पार्ट में ब्लड जाए, तो it needs that pressure, right. So left ventricle से ब्लड आयोटा के थ्रू, जो आपकी मेन आर्टरी है जो बाद में जाके ब्रांच आउट हो जाएगी, स्टमक में जाएगी तो you know gastric aorta बन जाएगी और किडनी में जाएगी तो रीनल आर्टरी बन जाएगी, वो सब बात की बात है। लेकिन मेन हमारी जो आयोटा है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करके ले जाती है सारे के सारे किसमें, बॉडी के सेल्स में। अब बॉडी के सेल्स में क्या होता है? सेलुलर respiration होता है। पूरी बॉडी में क्या होगा? सेलुलर respiration होगा। सेलुलर respiration में ऑक्सीजन मिल गया हमें, ऑक्सीजन यहां से मिल गया, ऑक्सीजनेटेड ब्लड से निकलेगा क्या? सी ओ टू निकलेगा। तो अब ये सारे के सारे बॉडी पार्ट से स्टेप फोर में deoxygenated blood, C O two carrying blood को क्या बोलते हो आप? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बोलते हो। तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड वीना कावा नाम की जो मेन when होती है आपकी, वो कैरी करती है, जो अभी मैंने पहले बताया ना कि दो पार्ट्स में डिवाइडेड होती है, सुपीरियर एंड इंफीरियर, पर यहां पे सिर्फ हमने वीना कावा लिखा हुआ है। वीना कावा लेके जाती है वो सारा का सारा गंदा खून यानी कि सी ओ टू वाला खून और देती है राइट आर्ट्रियम को, ऊपर वाला घर right atrium. Right atrium contract होता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है, नीचे वाला जो इसका वेंट्रिकल है राइट वेंट्रिकल वो रिलैक्स हो जाता है, बोलते हैं हाँ दे दे हमें सारा डीऑक्सीजनेटेड खून दे दे। राइट वेंट्रिकल में जाता है डीऑक्सीजनेटेड खून, राइट वेंट्रिकल फिर खूब जोर से कॉन्ट्रैक्ट होता है और सारा का सारा डीऑक्सीजनेटेड खून पल्मोनरी आर्टरी के साथ चला जाता है आपका लंग्स में, और लंग्स में फिर एल्वियोलाई में जाके डिफ्यूजन होता है और सारा सी ओ टू लंग्स में भर जाता है और हम क्या कर देते हैं, एक्सहेल आउट कर देते हैं सी ओ टू को।
ये है पूरा प्रोसेस। अब देखो यहाँ पे एक्सेप्शन क्या था। वैसे तो मोस्टली जो आयोटा था वो ऑक्सीजनेटेड, लाल वाला पार्ट जो है ऑक्सीजनेटेड ब्लड शो कर रहा है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कर रहा था, लेकिन यहाँ पे देखो एक्सेप्शन देखो, पल्मोनरी आर्टरी ने डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी किया। सिमिलरली वैसे तो मोस्टली जो वेन्स हैं या वीना कावा है या बाकी सारी वेन्स है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती हैं, लेकिन यहाँ पे एक्सेप्शन देखो, पल्मोनरी when ने ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी किया लंग से हार्ट तक। तो यही है आपका एक्सेप्शन। और ये पूरा अगर आप साइकिल देखोगे तो दिल में से खून जो है दो बार होके गुजर रहा है, एक यहाँ पे साइकिल नंबर वन, एक यहाँ पे साइकिल नंबर टू। इसीलिए ह्यूमन बींग्स में ये जो पूरा प्रोसेस होता है, because the in the human heart in one cycle the blood flows through human heart twice, that is why it is known as double circulation. ठीक है, this is what it is, double circulation. Now double circulation, इसलिए हमारे पास चेम्बर्स भी बने हुए होते हैं हार्ट के अंदर। चार चेम्बर्स भी इसलिए जरूरी हैं क्योंकि ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मिक्स नहीं होना चाहिए और डबल सर्कुलेशन एफिशिएंटली होना चाहिए। डबल सर्कुलेशन को हायर क्लासेस में, again this is extra knowledge, if you don't want to learn you can skip this part. Higher classes में आप पढ़ोगे कि डबल सर्कुलेशन को फर्दर दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, पल्मोनरी एंड सिस्टमिक। पल्मोनरी वो वाला पार्ट था जिसमें लंग्स और हार्ट के बीच में बातें हो रही थी, यानी कि लंग्स से डीऑक्सीजनेटेड, लंग्स से ऑक्सीजनेटेड खून लेफ्ट आर्ट्रियम में आ रहा था और डीऑक्सीजनेटेड खून जो है राइट वेंट्रिकल से लंग में जा रहा था। And systemic circulation is the part जहां पे हमारे हार्ट और बॉडी के बीच में सर्कुलेशन हो रहा था। This is just a distinction. आपके सिलेबस में अगर क्वेश्चन आएगा तो वो कभी पल्मोनरी या सिस्टमिक अलग से नहीं पूछेंगे, they will always ask the full procedure of the double circulation. Those four points that I have told you, you have to learn them with the diagram. Next is blood. So हमने हार्ट का पूरा देख लिया, सर्कुलेशन पूरा देख लिया, देख लिया कि हाई एनर्जी रिक्वायरमेंट की वजह से हमारे यहाँ पे चेम्बर्स भी चार होते हैं और डबल सर्कुलेशन होता है। Now the second part of our blood circulatory system is blood. What is blood? It is a medium. कोई भी चीज आपको ट्रैवल करानी है तो आपको एक मीडियम चाहिए, यानी कि अगर आप एक घर में कोने में अगरबत्ती जलाते हो तो अगरबत्ती की खुशबू पूरे घर में फैल जाती है। मीडियम क्या होता है? हवा, right? Medium is atmosphere, atmospheric gases. Similarly अगर आपको प्लांट्स को कोई न्यूट्रिशन देना है तो आप जड़ों में पानी डाल देते हो, वो पानी के थ्रू चला जाता है सारा न्यूट्रिशन। सिमिलरली अगर ह्यूमन बॉडी में आपको कोई भी चीज ट्रैवल करानी है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट, तो आपको एक मीडियम चाहिए। That medium is blood, which is nothing but a tissue. What is a tissue बच्चा? A conglomerate of cells. जब सेल्स मिल जाते हैं तो वो टिश्यू बनाते हैं। हाँ, यहाँ पे सेल्स टिश्यू बना रहे हैं जो लिक्विड है, मोबाइल मीडियम है, लेकिन है ये टिश्यू ही। समझ आया? तो कोई पूछे कि फ्लूइड टिश्यू बताओ बॉडी का, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू, तो आप बोलना ब्लड। और लाल रंग का होता है, क्यों? क्योंकि इसमें वो पिगमेंट होता है जिसका नाम है हेमोग्लोबिन।
जो मैंने लास्ट क्लास में पढ़ाया था, जो ऑक्सीजन कैरिंग पिगमेंट है, तो उसकी वजह से ये जो है लाल रंग का होता है। अब इसके अंदर क्या क्या होता है? इसके अंदर प्लेटलेट्स होती है, प्लाज्मा होता है और सेल्स होते हैं। प्लाज्मा ब्लड का वो वाला पार्ट है जिसके अंदर सारे सेल्स सस्पेंडेड हो गए। देखो बच्चा, सेल्स तो सॉलिड है, cells are solid, cells can be microscopic but they are eventually solid in nature. But plasma is that liquid medium जिसके अंदर ब्लड सेल्स टंगे हुए रहते हैं, ठीक है। तो नब्बे परसेंट जो हमारा प्लाज्मा है वो वाटर का बना हुआ होता है और उसके अंदर चाहे आरबीसीज हैं, रेड ब्लड सेल्स हैं, व्हाइट ब्लड सेल्स हैं, प्लेटलेट्स हैं, वो सारे के सारे सस्पेंडेड होते हैं। और ब्लड का फंक्शन क्या होता है? ब्लड का फंक्शन होता है न्यूट्रिशन को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करना, हार्मोन्स को करना, एंजाइम्स को करना, केमिकल को करना, वेस्ट प्रोडक्ट को करना, ब्लड की क्लॉटिंग करके बॉडी से एक्सेस ब्लड फ्लो ना हो जाए उससे बचाना, एंटीबॉडीज एक जगह से दूसरी जगह सप्लाई करना, एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करना। So blood has a lot of functions and blood has a lot of component. पर हमारी ब्लड के अंदर सबसे ज्यादा प्लाज्मा ही होता है। पचपन परसेंट ह्यूमन बॉडी के अंदर ब्लड में प्लाज्मा होता है। एक परसेंट व्हाइट ब्लड सेल्स होते हैं और प्लेटलेट्स होता है, लेकिन ये एक percent white blood cell blood clotting में भी मदद करते हैं और हमें इम्यूनिटी भी प्रोवाइड करते हैं। और चौवालीस परसेंट हमारी बॉडी में रेड ब्लड सेल्स होते हैं। क्यों? सोचो आप, रेड ब्लड सेल्स का काउंट व्हाइट ब्लड सेल्स से इतना ज्यादा क्यों है? क्योंकि बच्चा हमारी एनर्जी रिक्वायरमेंट्स बहुत ज्यादा है और क्योंकि एनर्जी रिक्वायरमेंट ज्यादा है, we want कि ऑक्सीजन सारे सेल्स में जल्दी से जल्दी पहुंचे, इसलिए रेड ब्लड सेल्स ज्यादा मात्रा पे होते हैं, ठीक है। रेड ब्लड सेल्स को बच्चा अरिथ्रोसाइट्स भी बोला जाता है, कंफ्यूज मत होना, अरिथ्रोसाइट्स। व्हाइट ब्लड सेल्स को ल्यूकोसाइट्स भी बोला जाता है, ठीक है, ल्यूकोसाइट। ल्यूकोसाइट्स के फर्दर डिविजन्स होते हैं, मोनोसाइट्स, लिम्फोसाइट, बेसोफिल। सिलेबस में नहीं है, कोई आपको पढ़ाए भी तो नॉलेज के लिए पढ़ लेना, सिलेबस में हमारे नहीं है, क्लास इलेवेंथ लेवल की बातें हैं। कोई पूछे कि आरबीसी कितने दिन तक जिंदा रहते हैं? चार महीने, तीन चार महीने तक जिंदा रहते हैं। आरबीसी नए नए बनते रहते हैं, पुराने वाले मरते रहते हैं और डिस्क लाइक होते हैं, मतलब कि फ्लैटेंड होते हैं। व्हाइट ब्लड सेल्स बहुत कम दिन जिंदा रहते हैं, तेरह से बीस दिन तक ही जिंदा रहते हैं। But again these all are higher level question, you don't need to concern yourself. What is in our syllabus is blood clotting. Blood clotting क्या होता है? जब हमें कोई भी चोट लगती है तो हमारी बॉडी में अगर कोई भी ब्लड वेसल रप्चर होती है, चाहे वेन है, चाहे आर्टरी है, चाहे कैपिलरी है, तो ब्लड बहना शुरू हो जाता है। अब हम नहीं चाहते कि बॉडी से ब्लड का लॉस हो, क्योंकि ब्लड हमारे काम आ रहा है। एट the same time अगर बहुत ज्यादा ब्लड का लॉस हो जाएगा तो बॉडी से प्रेशर भी कम हो जाएगा, है ना भाई। एक सिस्टम आपने बनाया हुआ है जिसके अंदर एक प्रेशर में पूरा सर्कुलेशन हो रहा है, उस सिस्टम में कोई पंचर लगा दिया, अगर गुब्बारे में एक पिन लगा दिया आपने, सारी हवा बाहर निकल जाएगी ना, सारी हवा बाहर निकल जाएगी, गुब्बारा धीरे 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 पिचक जाएगा। सिमिलरली अगर हमारी बॉडी से ब्लड लॉस होने लग गया तो वो प्रेशर बॉडी से कम होता जाएगा, प्रेशर कम होता जाएगा तो बॉडी का ये जो ट्रांसपोर्ट का सिस्टम है ये कोलैप्स कर जाएगा, सर्कुलेशन का सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा। तो इन्हीं दोनों दोनों वजह से जब भी बॉडी को चोट लगती है और ब्लड का लॉस हो रहा होता है तो बॉडी में एक मैकेनिज्म एक्टिवेट होता है जिसका नाम है ब्लड Clotting. ठीक है, ब्लड क्लॉटिंग में ब्लड का कौन सा वाला पार्ट हेल्प करता है? प्लेटलेट हेल्प करता है। प्लेटलेट, फिर उसके साथ विटामिन सी भी मिला हुआ होता है, फिब्रिन भी मिला हुआ होता है। क्लास इलेवेंथ के लेवल की बातें हैं, लेकिन ये जरूर आपके सिलेबस में है कि ब्लड क्लॉट होता क्या है और उसमें ब्लड का कौन सा वाला पार्ट हेल्प करता है। तो जहां पे भी रप्चर हुई होती है ना आपकी ब्लड वेसल्स, वहां पे आपका प्लेटलेट जाके एक मेश लाइक स्ट्रक्चर बना लेता है। जैसे कपड़ा फटता है तो हम सुई धागे से सिलना शुरू कर देते हैं ना, वैसे ही अगर कोई भी ब्लड वेसल रप्चर होती है तो वहां पे जाके प्लेटलेट्स जाके डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में लगना शुरू हो जाते हैं और वहां पे डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में लग के उस पार्ट को भरना शुरू कर देते हैं, चोट को भरना शुरू कर देते हैं। पता नहीं यहाँ पे चोट दिख रही है कि नहीं, पर ये सारी चोटें कभी ना कभी भरी हुई हैं, जो आपके हाथ पे भी हैं, मेरे हाथ पे भी हैं, आपकी बॉडी पे भी है, मेरी बॉडी पे भी है, right. So platelets play an important role. Now इसके अलावा ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम के अलावा हमारी बॉडी में ट्रांसपोर्ट का एक और सिस्टम होता है which is known as lymphatic system. क्योंकि ब्लड की जो कॉम्पोजिशन होती है, ब्लड के अंदर प्रोटीन्स भी होते हैं, हार्मोन्स भी होते हैं, एंजाइम्स भी होते हैं, सॉल्ट्स भी होते हैं, रेड ब्लड सेल्स भी है, व्हाइट ब्लड सेल्स भी है, ब्लड सब कुछ कैरी कर रहा है। एक पॉइंट ऑफ टाइम पे ब्लड में सब कुछ है, राइट, कुछ ज्यादा कुछ कम, लेकिन है सब कुछ। अब इसमें से कुछ मॉलिक्यूल्स होते हैं जो बहुत भारी होते हैं, जो हर जगह बॉडी में नहीं पहुंच पाते, जहां बॉडी में बिल्कुल बहुत ही पतली और छोटे माइक्रोस्कोपिक चीजें जा सकते हैं, वहां ब्लड के कुछ मॉलिक्यूल्स नहीं पहुंच पाते। तो ऐसी जगहों पे हमें एक और सर्कुलेटरी सिस्टम की जरूरत पड़ती है which is known as lymphatic system. Lymphatic system भी कई पार्ट्स में डिवाइडेड है। लिम्फेटिक वेसल्स होती हैं, लिम्फेटिक डक्ट्स होते हैं, कैपिलरीज होती हैं, नोड्स होते हैं। जैसे यहाँ पे लिम्फेटिक नोड्स होते हैं और भी बॉडी में कई जगह लिम्फेटिक नोड्स होते हैं। सो, इनका जो मीडियम होता है, इनका जो कनेक्टिव मीडियम होता है, जैसे ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम में ब्लड एक चीज को दूसरी जगह कैरी करता है, यहाँ पे लिम्फ कैरी करता है। लिम्फ और ब्लड की जो कॉम्पोजिशन है बच्चा, वो मोर और लेस सेम होती है, बस लिम्फ में ब्लड से थोड़ी सी कम चीजें होती हैं। ये भी एक मोबाइल यानी कि फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू ही है। लिम्फ प्लाज्मा होते हैं और लिम्फ सेल्स होते हैं। It is similar to that of blood but has less blood proteins and high glucose concentration. So wherever we cannot send blood for circulation, we send lymph. तो ये एंटीबॉडीज भी प्रोड्यूस करता है, ब्लड का वॉल्यूम भी मेंटेन करता है। जब भी ब्लड में वॉल्यूम कम होने लगता है, मान लो कोई चोट लग गई, ब्लड का लॉस हो गया, तो लिम्फ जो है खुद को ब्लड में कन्वर्ट करके ब्लड का वॉल्यूम बढ़ा देता है। ये एब्जॉर्प्शन में भी हेल्प करता है, फैट के एब्जॉर्प्शन और फैट के ट्रांसपोर्ट में भी, और एंटीबॉडीज भी बनाता है। सो, इसका मेन इंग्रेडिएंट है, मेन कनेक्टिव टिश्यू है लिम्फ। तो कोई पूछे लिम्फ तो बोल देना one more connective tissue that human body has other than the blood, which is also a part of lymphatic system, is known as lymph.
नेक्स्ट, ब्लड प्रेशर क्या होता है? तो ब्लड प्रेशर होता है जब भी, प्रेशर क्या होता है, जब भी फोर्स अपॉन एरिया, <laughs> ये तो क्लास नाइन में पढ़ के आए हो, force upon area is pressure. जब भी ब्लड के वेसल्स के वॉल पे कोई फोर्स लगाया जाता है, कोई प्रेशर लगाया जाता है, तो उसे ब्लड प्रेशर बोलते हो। हम अपनी बॉडी का, ह्यूमन बॉडी का ब्लड प्रेशर जो है एक स्पेसिफिक इंस्ट्रूमेंट से मेजर करते हैं। आपने घर में दादाजी, दादी जी, पेरेंट्स को देखा होगा, वो अपना ब्लड जब भी प्रेशर नाप रहे होते हैं तो एक ऐसी पट्टी लगाते हैं और ऐसे फुसफुस करते हैं, या बटन दबाने वाली भी मशीन आ गई है आजकल तो, और ब्लड प्रेशर आ जाता है। That machine is known as बच्चा स्फिग्मोमैनोमीटर। इसको जैसा तोड़ तोड़ के याद करोगे स्पेलिंग गलत करने के चांसेस उतने कम होंगे। और इसकी यूनिट होती है एम एम ऑफ एच जी। तो नॉर्मल ब्लड प्रेशर जो है ह्यूमन बॉडी का, that is eighty by one twenty, eighty by one twenty. मेरे पेन को पता नहीं क्या हो गया, पंखा चलाना भूल गई तुम्हारी टीचर, गर्मी लग रही है पूछो मत। ओहो हो हो, चलो eighty by one twenty. अब ये एटी बाय वन ट्वेंटी या वन ट्वेंटी बाय एटी का क्या मतलब होता है? ये high blood pressure low blood pressure का क्या मतलब होता है मैम? बात हो रही है देखो वेंट्रिकल की। किसकी बात हो रही है? वेंट्रिकल की बात हो रही है। वेंट्रिकल कौन सा? नीचे वाला हमारा जो घर है। सिस्टोल का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्ट होना। दो वर्ड्स का मतलब समझ लो, ब्लड प्रेशर पूरा समझ आएगा। सिस्टोल का मतलब कॉन्ट्रैक्ट होना, डायस्टोल का मतलब रिलैक्स होके बैठ जाना, डायस्टोल मतलब रिलैक्सेशन। ठीक है, किस चीज का कॉन्ट्रैक्शन और किस चीज का रिलैक्सेशन? वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन, वेंट्रिकल का रिलैक्सेशन। वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट होता है, याद करो अभी हमने डबल सर्कुलेशन में पढ़ा, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है तो पूरी बॉडी में ब्लड सर्कुलेट करता है, तो वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन का प्रेशर ऑब्वियसली ज्यादा होगा ना, because we want the blood to flow in the entire body all at once, right? इसीलिए मैक्सिमम प्रेशर जो बॉडी में, नॉर्मल बॉडी में देखने को मिलता है when the ventricles contract on the walls of the you know the veins is known as one twenty millimeters of H G. ठीक है, ऑन the other hand जब वेंट्रिकल्स रिलैक्स होके बैठे रहते हैं, जब वो ब्लड रिसीव कर रहे होते हैं, है ना, तब जो आपकी आर्टरीज में प्रेशर होता है उसे आप बोलते हो डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर। तो वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्शन में मैक्सिमम प्रेशर होना चाहिए एक सौ बीस, वेंट्रिकल के डायस्टोल में मैक्सिमम प्रेशर होना चाहिए अस्सी। अगर अस्सी से कम प्रेशर आता है आपका तो मतलब आपका ब्लड प्रेशर लो है। अगर एक सौ बीस से ऊपर जाता है, कई लोग बहुत गुस्सा करते हैं या कई लोग बहुत ऑयली ऑयली खाते हैं, उनका ब्लड प्रेशर बढ़ने लगता है, तो ब्लड प्रेशर अगर आपका एक सौ बीस से ऊपर जाता है, we call it high blood pressure. High blood pressure से इन सिवियर केसेस नसों के फटने के चांसेस होते हैं, और लो ब्लड प्रेशर से बॉडी में वीकनेस आने के और इनफैक्ट पैरालिसिस में जाने के भी चांसेस होते हैं। सिवियर सिवियर केसेस की मैं बात कर रही हूँ। सो It is very important. Hypertension का ख्याल रखना चाहिए, हाई ब्लड प्रेशर का, because we don't want internal bleeding. अगर नसें फट गई ज़्यादा प्रेशर से तो इंटरनल ब्लीडिंग हो जाएगी and it would be a serious serious injury and a serious case. The person would have to be hospitalized. This is what is blood pressure. Now, before we go on to the next part, which is transportation in plants, please answer these two questions. The one question is, कौन सा इंस्ट्रूमेंट चाहिए होता है ब्लड प्रेशर को मेजर करने के लिए? स्पेलिंग गलत की तो माना नहीं जाएगा आंसर तुम्हारा। और दूसरा क्वेश्चन है कि कौन सी ब्लड वेसल है जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है लंग से हार्ट तक। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं, transportation in plants. Before we begin कि ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट कैसे होता है, कौन करता है, you have to understand कि प्लांट्स की जो एनर्जी रिक्वायरमेंट्स हैं वो एनिमल्स से बहुत कम होती हैं। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स की बात नहीं हो रही है, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में जो एनिमल्स होते हैं उनसे बहुत कम होती है। क्यों? क्योंकि वो लोकोमोशन दिखाते हैं। डियर है, छिपकली है, रैट है, स्नेक है, ह्यूमन बींग्स हैं, घोड़ा है, हाथी है। हम लोग क्या करते हैं, लोकोमोशन दिखाते हैं, यानी कि पूरी बॉडी हमारी एक पॉइंट से दूसरी पॉइंट मूव हो सकती है और हमारी एनर्जी रिक्वायरमेंट भी ज्यादा होती है, लोकोमोशन में बहुत एनर्जी लगती है, राइट। सो प्लांट्स में लोकोमोशन नहीं होता है तो प्लांट की पहली बात तो एनर्जी रिक्वायरमेंट कम है, तो प्लांट धीरे धीरे भी ट्रांसपोर्टेशन करेगा तो चल जाएगा। तो एक पॉइंट तो ये क्लियर कर लो कि plant has a relatively slow transport system. दूसरा पॉइंट ये है, ये तो अच्छी बात है कि प्लांट स्लो ट्रांसपोर्ट सिस्टम पे भी जिंदा रह सकता है क्योंकि उसके पास एनर्जी रिक्वायरमेंट्स ही कम है, लेकिन प्लांट कभी कभी बहुत लंबे भी होते हैं। आपने यूकालिप्टस के पेड़ देखे हैं, अमेज़न फॉरेस्ट में कितने बड़े बड़े छह छह मीटर के भी पेड़ हैं, उससे भी बड़े बड़े पेड़ हैं ना। इतने लंबे लंबे पेड़ों पे जो टॉल ट्रीज होते हैं, प्लांट के न्यूट्रिशन को या प्लांट में ट्रांसपोर्टेशन, किसी भी चीज का ट्रांसपोर्टेशन बहुत सारे डिस्टेंस पे जाना होता है, बहुत लंबे लंबे डिस्टेंस पे जाना होता है, तो इसके लिए एक पूरा सिस्टम चाहिए। तो ये दोनों बातें समझ लो, एनर्जी रिक्वायरमेंट कम है लेकिन डिस्टेंस ऑफ the travel, एक ह्यूमन बीइंग की बॉडी में जो ट्रैवलिंग डिस्टेंस है ट्रांसपोर्ट का वो बहुत कम है। ट्रीज की बॉडी में, प्लांट्स की बात नहीं कर रही हूँ, ट्रीज की बॉडी में ट्रांसपोर्टेशन का डिस्टेंस बहुत ज्यादा ज्यादा है, तो we need a fixed system. अब छोटी क्लासेस में आप टिश्यू वाले चैप्टर में पढ़ के आए हुए हो, दो तरीके के कंडक्टिंग टिश्यू होते हैं प्लांट्स की बॉडी में, एक होता है वाटर और वाटर के साथ जो आता है साथ में मिनरल उसके लिए, और एक होता है फ्लोएम के लिए, और एक होता है खाने के लिए which is known as phloem connective tissue. Phloem खाने के साथ साथ कुछ अमाइनो एसिड या कुछ और जरूरी चीजें होती हैं प्लांट बॉडी में, तो वो भी ट्रांसपोर्ट कर देता है। जाइलम पानी के साथ साथ मिनरल को भी ट्रांसपोर्ट करता है, क्योंकि पानी के साथ ही डिसॉल्व फॉर्म में हमें मिनरल मिलते हैं ना, मिनरल मिलते हैं मिट्टी से और मिट्टी में ही हम पानी डालते हैं तो मिनरल वहीं से आते हैं। जाइलम आप छोटी क्लासेस में भी पढ़ के आए हो, जाइलम फाइबर, ट्रकीड्स और जाइलम पैरेन्काइमा से बना होता है। Phloem sieve plate, sieve tube, phloem parenchyma and companion cell से बना हुआ होता है। Now one thing that you haven't learned in class ninth is ascent of sap and translocation. I'll tell you what it is. Transportation of water in a plant body, mark my words, transportation of water in plant body from roots to all parts is known as ascent of sap. Very important question, NEET point of view से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। एसेंट ऑफ सैप इतना चमका। On the other hand, transportation of food from the green parts of the plant body to all the body parts is known as translocation. अब लिखने की जगह नहीं है तो मैं यहाँ पे ट्रांसलोकेशन लिख रही हूँ, बट मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। Transport of food from the green parts, जहाँ पे फोटोसिंथेसिस होगा वहीं पे तो खाना बनेगा, वहीं से तो हर जगह जाएगा। So that is known as translocation. Now पहले हम ट्रांसपिरेशन सॉरी ट्रांस ये एसेंट ऑफ सैप पढ़ लेते हैं, फिर हम ट्रांसलोकेशन पे आएंगे। तो जाइलम टिश्यू के बहुत सारे पार्ट्स हैं, जाइलम टिश्यू में वेसल्स भी हैं, ट्रकीट्स भी हैं, पैरेन्काइमा सेल्स भी हैं। तो ये सारे के सारे जाइलम के पार्ट्स मिलके एक पूरा कनेक्टिव सिस्टम बनाते हैं, एक पाइप की तरह, पाइप जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के सोचो एक पूरा कनेक्टिव सिस्टम बनता है। और ये कनेक्टिव सिस्टम या कनेक्टिंग चैनल जो है वो रूट से रूट से लेके टिप ऑफ the plant, जो ऊपर की टिप होगी, कोई कली खिली है, कोई फूल खिला है, कोई पत्ती है, वहां तक ये चैनल एक्सटेंडेड होगा। तो it is a continuous channel from the roots to the tip of the plant. अब रूट्स ही क्यों, रूट्स में से पानी क्यों आता है? क्योंकि हम पानी जो है मिट्टी में देते हैं, सॉइल में पानी होता है। सॉइल से रूट के जो सेल्स हैं वो पानी को टेकअप करते हैं, मतलब they carry the water molecules with them, और सिंपल डिफ्यूजन से वो सारा का सारा पानी जो है ऊपर ट्रैवल करता है। अब बच्चा आप एक बात सोचो, अब ये कैसे करेगा? ये पानी को ट्रैवल करना है तो कोई ना कोई तो प्रेशर चाहिए होगा, क्योंकि हमें अगेंस्ट the gravity जाना है। तो इसमें रूट प्रेशर थ्योरी काम आती है। रूट प्रेशर थ्योरी सिंपल है। रूट प्रेशर थ्योरी ये कहती है कि जब प्लांट की बॉडी, बोलते हैं ना कभी कभी आपने सुना होगा घर में मम्मा वगैरह से पूछना, पापा वगैरह से, कोई गार्डनिंग करता है तो बोला जाता है कि प्लांट को जब पानी चाहिए हो ना तभी पानी दो, ज्यादा पानी दोगे प्लांट मर जाएगा। क्यों? क्योंकि जब प्लांट को पानी चाहिए होता है ना तो उसकी बॉडी में पानी की ऑलरेडी कमी हुई हुई होती है। बॉडी में कमी है प्लांट के, लेकिन जो आसपास मिट्टी है, मान लो ये प्लांट है तो ये रूट्स हैं, ये प्लांट की बॉडी में पानी की जब कमी होती है तो उसकी रूट्स में भी पानी की कमी होती है, लेकिन मिट्टी को जब आप पानी देते हो तो वहां पे ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ जाता है। Osmotic pressure is what? It is created by the water. तो फिर सारा का सारा पानी रूट्स में जाने लगता है, ठीक है, सॉइल से रूट में जाने लगता है। This is known as root pressure theory. This creates a difference of the concentration of these ion between the root and the soils, और water starts moving into the root from the soil to eliminate this difference. इसी डिफरेंस को मिटाने के लिए सारा पानी और साथ में उसके डिसॉल्व्ड मिनरल्स रूट से, सॉइल से रूट्स में जाने लगते हैं और एक बार ये जाइलम में पहुंच गए, रूट जाइलम में पहुंच गए, तो रूट जाइलम तो पूरा कनेक्टेड है, पूरा कंटिन्यूअस सिस्टम है, तो रूट जाइलम रूट जाइलम से उठ के प्लांट के सारे जाइलम पार्ट्स में, चाहे वो लीव्स है ब्रांचेस है, वहां तक पानी पहुंचा देगा। लेकिन ये प्रेशर काफी नहीं होता है, स्पेशली दिन के टाइम में ये प्रेशर काफी नहीं होता है। रूट के टाइम, रात के टाइम तो रूट प्रेशर जो है काम चला लेता है, प्लांट की सारी एनर्जी रिक्वायरमेंट पूरी कर लेता है, लेकिन दिन के टाइम में ये इस प्रेशर से काम नहीं चलता है। सोचो क्यों? क्योंकि दिन में दिन के टाइम में क्या हो रहा होता है, फोटोसिंथेसिस हो रहा होता है। फोटोसिंथेसिस का रॉ मटेरियल क्या है, सी ओ टू के साथ साथ पानी। तो दिन के टाइम में पानी की रिक्वायरमेंट ज्यादा है प्लांट को, तो दिन के टाइम में एक और मैकेनिज्म की जरूरत पड़ती है रूट प्रेशर के साथ साथ, which is known as transpiration. Transpiration is different from transportation, please understand this. ठीक है, अब ट्रांसपिरेशन क्या होता है? ट्रांसपिरेशन is, one second, यहां लिखा हुआ है क्या? हाँ, the loss of the water in the form of water vapour. Plant की बॉडी से एक्सेस पानी उड़ जाता है स्टोमेटा के थ्रू दिन के टाइम पे, जब स्टोमेटा खुले हुए होते हैं ना बेचारे कार्बन डाइऑक्साइड को अंदर लेने के लिए, तो फिर थोड़ा थोड़ा पानी भी उड़ जाता है। This is known as transpiration. ये जरूरी है क्योंकि दिन के टाइम में पानी की रिक्वायरमेंट ज्यादा होती है, जड़ों से ज्यादा पानी खींचना होता है, ज्यादा पानी खींचने के लिए रूट प्रेशर थ्योरी से काम नहीं चलता है, हमें एक्स्ट्रा प्रेशर चाहिए होता है। तो ट्रांसपिरेशन जब ऊपर वाटर वेपर्स के फॉर्म में वाटर प्लांट की बॉडी से इवेपोरेट होता है तो वो एक सक्शन क्रिएट करता है नीचे की तरफ और उसी से पानी ऊपर चढ़ता है। सिंपल लॉजिक है, घर में मोटर होती है, इलेक्ट्रिसिटी वाली मोटर, आप बटन ऑन करते हो, ग्राउंड वाटर टेबल जो है वहां से पानी जो है हमारी छत पे जो टंकी लगी होती है, टैंक लगा होता है, वाटर टैंक, उसमें चढ़ जाता है, है ना। वहां पे आप इलेक्ट्रिसिटी काम कर रहे हो, इलेक्ट्रिसिटी जो है नीचे आप अगेंस्ट the gravity आपको हेल्प कर रही है पानी चढ़ाने में। अब यहाँ पे हमारी कोई मोटर तो है नहीं, अब हमारी मोटर नहीं है लेकिन हमें प्रेशर तो क्रिएट करना है। वो प्रेशर रात के टाइम पे रूट प्रेशर थ्योरी क्रिएट करती है और दिन के टाइम पे रूट प्रेशर के साथ साथ ट्रांसपिरेशन हेल्प करता है। तो एडवांटेजेस क्या है ट्रांसपिरेशन के, कि अपवर्ड मूवमेंट जो होता है पानी का या डिसॉल्व्ड आयंस का, उसमें मदद करता है। प्लांट की बॉडी में ज्यादा आपने पानी दे दिया तो वो ज्यादा पानी भी नुकसानदेह है, तो वो ज्यादा पानी प्लांट की बॉडी से इवेपोरेट करके वो खत्म कर लेता है। प्लांट की बॉडी ठंडक भी मेंटेन करती है, अपना टेम्परेचर भी मेंटेन करती है, क्योंकि जब आप वाटर इवेपोरेशन होता है तो फिर बॉडी ठंडी होती है। सो प्लांट की बॉडी गर्मियों में ठंडक भी मेंटेन करती है, इसीलिए उसे गर्मियों में और ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट होती है। ट्रांसपोर्टेशन होता है प्लांट का। लेकिन इसके साथ साथ अगर ज़्यादा ट्रांसपिरेशन हो गया, ज़्यादा पानी प्लांट की बॉडी में से उड़ गया, आप पानी देना भूल गए लेकिन धूप में पौधा रखा रह गया, तो फिर ट्रांसपिरेशन एक्सेस हो जाएगा। जब एक्सेस ट्रांसपिरेशन हो जाएगा तो प्लांट मर जाएगा। इसीलिए ट्रांसपिरेशन को बचा एक नेसेसरी ईविल भी बोला जाता है। नेसेसरी इसलिए है ताकि हमारा जाइलम टिश्यू की कंडक्शन ऑफ वाटर अच्छे से हो सके, absorption and upward movement of water अच्छे से हो सके।
Evil इसलिए है क्योंकि बाई चांस अगर ट्रांसपिरेशन ज्यादा हो गया तो it will result in the death of the plant. That is what is transpiration. Transpiration, translocation, ascent of sap तीनों अलग हैं, don't get confused about it. Now यही एनसीईआरटी की लाइन दी हुई है, the effect of the root pressure in transport of water is more important at night. During the day when stomata are open, transpiration pull becomes the major driving force. दिन में तो ट्रांसपिरेशन से पूरा पानी ऊपर चढ़ जाता है, लेकिन रात को फोटोसिंथेसिस नहीं हो रही होती है और सन नहीं होता है तो ट्रांसपिरेशन भी कम होता है और इसीलिए हमें रूट प्रेशर ज्यादा अच्छे से उसका फंक्शन देखने को मिलता है। समझ आया ना? इतना सबको समझ आया? ट्रांसपोर्टेशन ऑफ वाटर समझ आया? Let's go to the next part which is transportation of food. तो फूड बनता कहाँ पे है? हमने न्यूट्रिशन पढ़ा, ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन पढ़ा, पत्तियों में बनता है या green parts of the plant में बनता है। फ्लोएम जो है उन पत्तियों में से जो बना बनाया खाना है ग्लूकोज के फॉर्म में, उसे पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट करता है। और जहां आपको खाना स्टोर करना है, सारा खाना आप एक साथ यूज थोड़ी करते हो, कहीं कहीं खाना स्टोर भी होता है, है ना। जैसे जो हम आलू खाते हैं, this is nothing but stored starch, है ना। हम जो ये वेजिटेबल्स खाते हैं उसमें से कई सारी vegetable are nothing but stored food of a plant. तो ये फूड स्टोर करने के लिए भी ट्रांसपोर्टेशन की जरूरत होती है। अमाइनो एसिड ट्रैवल कर रहे होते हैं, अलग अलग सब्सटेंसेस ट्रैवल कर रहे होते हैं, वो सारा फ्लोएम टिश्यू के साथ होता है। अब वहां पे तो रूट प्रेशर और ट्रांसपिरेशन की वजह से कंडक्शन ऑफ वाटर इजीली हो जा रहा था। फ्लोएम में ऐसा कोई थ्योरी नहीं अभी तक साइंटिस्ट बता पाए हैं, इसीलिए फ्लोएम टिश्यूज एनर्जी को यूटिलाइज करके खाने का ट्रांसपोर्ट करते हैं, क्योंकि खाने का ट्रांसपोर्ट सिर्फ नीचे नीचे तो नहीं करना है। नीचे अगर आपको रूट्स में खाने का ट्रांसपोर्ट करना होता तो आप फिर भी कर देते क्योंकि आप टुवर्ड्स the gravity जा रहे हो, लेकिन आपको तो ऊपर भी करना है ना। और प्लांट हमेशा ऐसे उड़ता है, ऐसे थोड़ी उगता है, ऐसे उगता है। तो आपको खाने का ट्रांसपोर्ट दोनों बाय डायरेक्शन में करना है। Xylem on the other hand is unidirectional, कि रूट से सीधे ऊपर की तरफ मूवमेंट होगी वाटर की, कभी नीचे की तरफ नहीं होगी। Phloem on the other hand is bidirectional, ऊपर की तरफ भी खाना जाता है और नीचे की तरफ भी जाता है। तो it utilises energy, A T P के फॉर्म में एनर्जी यूटिलाइज करता है, राइट। अब देखो फ्लोएम का पूरा ट्रांसपोर्ट देखो आप, ये है आपका ग्रीन पार्ट। ग्रीन पार्ट में हो रहा है फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस हो रहा है तो यहाँ पे बन रहा है ग्लूकोज। ग्लूकोज बोलो सुक्रोज बोलो एक ही बात है बच्चा, it is a form of sugar, it is a form of carbohydrate, basically food, ठीक है। तो यहाँ पे बन रहा है ग्लूकोज या सुक्रोज, किसी भी फॉर्म में जो भी बन रहा है। Sucrose is a more complex form, glucose is a more simpler form. अब ये जो खाना है, ये जो ग्लूकोज या सुक्रोज है, ये फ्लोएम के टिश्यूज में लोड होना पड़ेगा और इसकी लोडिंग होगी कंपेनियन सेल्स की मदद से। और इस लोडिंग में और जहां पे भी अनलोडिंग हो रही होगी वहां पे लगेगी एटीपी की एनर्जी, ठीक है। तो इतना समझो कि material like sucrose is transferred into the phloem using the energy of the A T P. अब ऑस्मोटिक प्रेशर यहां पे बढ़ जाता है, आपने यहां से खाने की कॉन्सेंट्रेशन उठा के फ्लोएम के टिश्यू में डाल दी, तो पानी की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा कहां पे हो गई, पॉइंट ए पे कि पॉइंट बी पे? पानी की कॉन्सेंट्रेशन तो पॉइंट ए पे ज्यादा हो गई ना, क्योंकि आपने जो सॉल्यूबल पार्टिकल्स थे उनको तो सबको अनलोड कर दिया फ्लोएम में। ओस्मो ऑस्मोटिक प्रेशर, पानी का प्रेशर ज्यादा कहां पे हो गया, पॉइंट ए पे। अब पानी भी ट्रैवल करेगा, इसीलिए फ्लोएम के साथ साथ खाना तो ट्रैवल करता ही है, साथ में थोड़ा सा पानी भी इसमें लोड हो जाता है, ठीक है। और पानी यहां से भी लोड हो रहा है। फिर से समझो, रुको मैं दोबारा से समझाती हूँ। ये है आपकी लीफ, यहां से ए टी पी की एनर्जी यूटिलाइज करके फ्लोएम में चला गया फूड, और फ्लोएम में जब फूड गया तो फ्लोएम में फूड पार्टिकल ज्यादा हो गए, वाटर की कॉन्सेंट्रेशन कम हो गई as compare to the nearby cells, इसीलिए जाइलम टिश्यू ने अपना थोड़ा सा पानी फ्लोएम में डाल दिया। जाइलम टिश्यू ने थोड़ा सा पानी इक्विलिब्रियम मेंटेन करने के लिए फ्लोएम में डाल दिया। अब इसकी वजह से और हेल्पफुल हो जाता है ए टी पी की एनर्जी के साथ सुक्रोज को लोड करना, और ये फ्लोएम कंडक्टिंग टिश्यू जहां पे भी प्लांट की बॉडी में खाने की जरूरत सबसे ज्यादा होती है, जैसे मान लो एक कली खिलने वाली है तो वहां पे सबसे ज्यादा फूड जाएगा, कहीं पे प्लांट की बॉडी रिपेयर होनी है, कहीं से टूटी हुई है, कहीं पे रिपेयर चाहिए, तो वहां पे खाना सबसे ज्यादा जाएगा और वहां पे होगी अनलोडिंग, अनलोडिंग, ठीक है। This is how the transportation of food happens and this is known as translocation. Next in our syllabus is excretion. पहले हम पढ़ेंगे excretion होता क्या है, then we will learn about excretion in human beings and then finally about excretion in plants. सबसे पहले तो बॉडी में बहुत सारे प्रोसेसेस चल रहे हैं, ब्रीदिंग चल रही है, respiration चल रही है, एक्सक्रीशन चल रही है, एक्सक्रीशन तो हटा दो, ट्रांसपोर्टेशन चल रही है, सेलुलर respiration चल रही है, न्यूट्रिशन चल रहा है। So so many biochemicals are happening in the body and so much of toxic substances are also being produced. For example C O two, हम जब सेलुलर respiration करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड जो प्रोड्यूस होता है हमें अपनी बॉडी में रख के कोई फायदा नहीं है। सिमिलरली और भी बहुत सारी चीजें हमारी बॉडी में प्रोड्यूस होती हैं as an excreta, as a as a product that we don't need, और अगर वो हमारी बॉडी में इकट्ठी होती रहेंगी होती रहेंगी तो हमारी बॉडी को इवेंचुअली क्या कर देंगी, बीमार कर देंगी, या फिर हमारी बॉडी को इवेंचुअली अनफिट कर देंगी फॉर our survival. इसीलिए कंटिन्यूअस रिमूवल, बायोलॉजिकल रिमूवल उन टॉक्सिक सब्सटेंसेस का हमारी बॉडी में से बहुत जरूरी है। और ये मेनली किडनी में होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ किडनी में होता है, बहुत सारे हमारे एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। फॉर एग्जाम्पल स्किन, हमारी बॉडी से जो स्वेट जाता है ना, जो पसीना आता है हमें, उससे भी बहुत सारे टॉक्सिन्स हमारी बॉडी में से रिलीज होते हैं। This is also a form of excretion. हमारे लंग्स में जो सी ओ टू हम एक्सहेल आउट करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल आउट करते हैं, it is also a form of excretion. Liver, liver में बहुत सारे ब्लड के आ, आ, और टॉक्सिन्स बहुत सारे ब्रेकडाउन होते हैं और ये सारे टॉक्सिन्स ब्रेकडाउन होके बिलीरुबिन की फॉर्म में बाइल के साथ ब्लड स्ट्रीम में जाते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन में जाते हैं और फिर ब्लड स्ट्रीम में जाते हैं। This is also a form of excretion, but the main excretion which is in our syllabus is kidney का एक्सक्रीशन। किसका एक्सक्रीशन? किडनी का एक्सक्रीशन। सो किडनी एक्सक्रीशन किसके फॉर्म में करती है? यूरिन के फॉर्म में करती है। देखो हमारा जो न्यूट्रिशन digestion वाला जो सिस्टम है वो एक्सक्रीटा प्रोवाइड करता है, that is basically stool. Digestion से स्टूल निकलता है, अनडाइजेस्टेड फूड निकलता है एनस के थ्रू, बट किडनी से किडनी फिल्टर करके यूरिन फॉर्म करती है और फिर बॉडी से यूरिन निकलता है। तो ये दोनों फॉर्म है एक्सक्रीशन के। यूरिन फॉर्मेशन जो है बहुत जरूरी है क्योंकि जस्ट एज कार्बन डाइऑक्साइड हमारी बॉडी में, यानी सारे ऑर्गेनिजम्स की बॉडी में नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोड्यूस होता है बहुत सारे मेटाबॉलिक प्रोसेसेस की वजह से, और ये जो नाइट्रोजनस वेस्ट है वो कई कई ऑर्गेनिज्म में यूरिया के जैसे होता है, कई ऑर्गेनिजम्स में यूरिक एसिड की जैसे होता है, बट डिपेंडिंग अपॉन कौन से ऑर्गेनिज्म की बात कर रहे हो, हमें वो बॉडी से निकालना बहुत जरूरी है। So nitrogenous waste is urine and urine is excreted out of the body because our kidneys filter the blood. हमारे ब्लड में जितना नाइट्रोजनियस वेस्ट है उसे फिल्टर करके किडनीज बॉडी से बाहर एक्सपेल आउट करती हैं। This is how a kidney looks. Kidney के ऊपर होते हैं दो एड्रीनल ग्लैंड, जो आप हार्मोन वाले चैप्टर में पढ़ोगे। ये हमारी किडनी है, दो पेयर होती है किडनी के, बीन शेप लगती है किडनी, और हर एक किडनी से एक यूरेटर कनेक्ट होता है, तो किडनी का भी एक पेयर हो गया, यूरेटर का भी एक पेयर हो गया। किडनी जो है यूरिन फॉर्म करती है, वो सारा का सारा यूरिन यूरेटर के थ्रू यूरिनरी ब्लैडर में जाता है, स्टोर होता रहता है। जब एक specific amount of urine store हो जाता है तो हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम बोलता है टाइम आ गया है यूरिनरी ब्लैडर को रिलीव करने का, तो हम जाके सुसु करके आते हैं। और इसलिए बोलते हैं कि you know जब when you feel the urge to excrete out the urine, you should not resist it, because उस पर किडनी पे प्रेशर पड़ता है और यूरिनरी ब्लैडर पे भी प्रेशर पड़ता है। तो after a specific amount of urine when it is stored in urinary bladder, we must relieve ourselves, और इसमें हमारा ब्रेन हमें हेल्प हेल्प करता है। तो किडनी कितनी? दो, यूरेटर कितने? दो, एड्रिनल ग्लैंड कितने? दो, यूरिनरी ब्लैडर कितना? एक, और यूरिनरी ब्लैडर की जो ओपनिंग है वो कितनी? एक, यूरेथ्रा। यूरेथ्रा से यूरिन पास आउट होता है। नाउ ये तो हो गया हमारा main organ. Kidney is the main excretory organ. क्या इस ऑर्गन के अंदर टिश्यूज हैं? हाँ जी। क्या उस टिश्यूज के अंदर सेल्स हैं? हाँ जी। तो kidney might be the main excretory organ, लेकिन किडनी के अंदर भी छोटी छोटी फिल्ट्रेशन यूनिट्स होती हैं, जिन फिल्ट्रेशन यूनिट्स को बोला जाता है nephrons. So the basic functional and the um, filtration unit even in the kidney is your nephron. जब यूनिट पूछा जाए तो नेफ्रॉन लिखना, जब ऑर्गन पूछा जाए तो किडनी लिखना। किडनी के बहुत सारे फंक्शन है। पहली बात ब्लड को प्यूरिफाई करना, नाइट्रोजनस वेस्ट को बॉडी से यूरिन फॉर्मेशन करके निकालना, बॉडी का पी एच रेगुलेशन करना, रीअब्जॉर्प्शन करना, हार्मोनल सिक्रीशन करना, क्योंकि इसके ऊपर एड्रेनल ग्लैंड लगे हुए होते हैं जो एड्रेनल प्रोड्यूस करते हैं। These are all the functions of kidney. Now kidney हमारे सिलेबस में सिर्फ इतना ही है, किडनी के ये वाले पार्ट्स हैं और नॉर्मल फंक्शनिंग है। जो हमारे सिलेबस में थोड़ा वास्ट तरीके से एन सी ई आर टी में दिया हुआ है, पूरा एक पैराग्राफ दिया हुआ है, that is upon your nephron which is the functional unit of kidney. Nephron के बच्चे दो पार्ट्स होते हैं। Functional unit of kidney is nephron. Nephron के होते हैं दो पार्ट। एक सेकंड को बाल बांध लें, बहुत गर्मी लग रही है। हाँ जी, एक होता है रीनल कॉर्प्यूसल, एक होता है रीनल ट्यूब्यूल। क्या होता है? रीनल कॉर्प्यूसल, एक होता है रीनल ट्यूब्यूल। रीनल कॉर्प्यूसल कुछ इस तरीके का दिखता है, रीनल ट्यूब्यूल जो है वो कुछ इस तरीके का दिखता है। ये जो पूरा है this is renal tubule, ठीक है। रीनल कॉर्प्यूसल के फर्दर दो पार्ट होते हैं, ये सब हम नेफ्रॉन पढ़ रहे हैं, कंफ्यूज नहीं होइएगा, ध्यान से पढ़िए, ध्यान से। दो पार्ट्स हैं नेफ्रॉन के, renal corpuscle and renal tubule. Renal corpuscle के फर्दर दो पार्ट हैं जो इस तरीके से दिखते हैं। एक होता है बीच में गुच्छा जो ब्लड कैपिलरीज से बना हुआ होता है, इस गुच्छे को बोला जाता है ग्लोमेरुलस। क्या बोला जाता है? ग्लोमेरुलस। रट लो। नेफ्रॉन, नेफ्रॉन का पहला पार्ट रीनल कॉर्प्यूसल, उसका पहला पार्ट ग्लोमेरुलस जो कि एक गुच्छा है ब्लड कैपिलरीज का। अब ये ब्लड कैपिलरीज का गुच्छे के आसपास जो कैप लाइक स्ट्रक्चर है रीनल कॉर्प्यूसल का, कैप लाइक स्ट्रक्चर, उसे बोला जाता है बोमन कैप्सूल। जैसे जब आप एक कैप्सूल खाते हो तो उसके अंदर कुछ मेडिसिन होती है, इसी तरीके से बोमन कैप्सूल के अंदर ग्लोमेरुलस होता है। ये ग्लोमेरुलस में बहुत सारी ब्लड कैपिलरीज का गुच्छा है और ब्लड कैपिलरीज हमें पता है बहुत थिन वॉल्ड होती हैं और उसमें से डिफ्यूजन और ओस्मोसिस बहुत प्यार से हो जाता है। इसीलिए ये जो गुच्छा है बोमन कैप्सूल के अंदर ग्लोमेरुलस नाम का, यही करेगा अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, यही करेगा ब्लड में से बहुत सारी चीजें filter out. So you understand my point why nephron is known as the functional unit of kidney. Now let's come to the second part of the nephron which is a long tube, जिसे बोलते हैं रीनल ट्यूब। बच्चे जहां पे भी वर्ड दिखे ना रीनल, जैसे जहां पे भी वर्ड दिखता है हमें कार्डियक, हमें पता होना चाहिए कि वो हार्ट की बात कर रहे हैं। जहां पे भी वर्ड दिखता है रीनल, आपको पता होना चाहिए कि किडनी की बात हो रही है, ठीक है। रीनल कॉर्प्यूसल, रीनल ट्यूब्यूल यानी कि किडनी वाली ट्यूब। किडनी वाली ट्यूब फर्दर बहुत लंबी होती है। यहाँ पे मैंने किडनी की ट्यूब दिखाई है। किडनी की ट्यूब के तीन पार्ट्स होते हैं। एक होता है proximal tubule, right, then there is loop of Henle. Loop of Henle देख रहे हो, Then there is a distal tubule और लास्ट में जाके रीनल ट्यूब्यूल का एक पार्ट होता है कलेक्टिंग डक्ट। ठीक है, ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन में अल्ट्रा फिल्ट्रेशन होती है। यहां पे आता है blood which is carrying toxin, blood with toxin. Body से आया ब्लड, बहुत सारा ब्लड था जिसमें बहुत सारी टॉक्सिसिटी थी, ये ब्लड गया बोमन कैप्सूल के अंदर, बोमन कैप्सूल के अंदर ऐसे फिल्टर किया गया, बहुत सारी मेम्ब्रेन्स हैं आपकी कैपिलरीज के अंदर, उससे फिल्टर हुआ, यहाँ पे हुई अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। यहां से जो फिल्ट्रेट था, अब इसको ब्लड नहीं बोलेंगे, अब इसे क्या बोलेंगे, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट। ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट जाता है आपका प्रॉक्सिमल ट्यूब्यूल में और लूप ऑफ हेनले में, जहां पे होती है सिलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन। क्या होती है? सिलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन, मतलब कि ब्लड में से आप जो जो रीअब्जॉर्ब कर सकते हो, ब्लड में से आप अमाइनो एसिड रीअब्जॉर्ब कर सकते हो, ब्लड में से आप ग्लूकोज रीअब्जॉर्ब कर सकते हो, ग्लूकोज तो वैसे भी एनर्जी देता है बॉडी को, ब्लड में से आप कुछ सॉल्ट्स कर सकते हो, मेजर सॉल्ट्स रीअब्जॉर्ब कर सकते हो, जो भी आप रीअब्जॉर्ब कर सकते हो, पानी रीअब्जॉर्ब कर सकते हो, उस सब की रीअब्जॉर्प्शन होती है, वाटर की भी रीअब्जॉर्प्शन होती है। तो मैं आउटवर्ड साइन बना रही हूँ क्योंकि इस फिल्ट्रेट में से निकलता है वो हमारी बॉडी में वापस जाता है। ठीक है, साथ में ट्यूबुलर सिक्रीशन भी होती रहती है, कुछ चीजें हम सिक्रीशन भी देते हैं। ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन में कुछ चीजें हम डालते हैं जो बॉडी को और नहीं चाहिए होती हैं, और कुछ चीजें हम उससे निकालते हैं जो बॉडी को चाहिए होती हैं। निकालने वाली चीजें मैंने बता दी, water, glucose, amino acid, salt. जाता क्या है यहाँ पे? आयंस जाते हैं। ठीक है, when the filtrate goes to the distal part, urea, potassium ion और कुछ hydrogen ions are secreted in the form of urine. कुछ आयंस इसके अंदर चले गए। फाइनली जब ये डिस्टल ट्यूब्यूल से कलेक्टिंग डक्ट में जाती हैं चीजें, तब वो कहलाती हैं यूरिन। याद रखना अभी तक यूरिन नहीं बना था। यूरिन को यूरिन कहलाने के लिए ब्लड में अल्ट्रा फिल्ट्रेशन होनी जरूरी थी, रीअब्जॉर्प्शन होनी जरूरी थी फिल्ट्रेट की, और फिर सिक्रीशन होनी जरूरी थी hydrogen ions and potassium ion और यूरिया की, तब जाके वो बनता है यूरिन। और ये सारे के सारे कलेक्टिंग डक्ट, सारे के सारे कलेक्टिंग डक्ट फाइनली मिलके आपके ये यूरेटर में जाते हैं, यूरेटर में पोर कर देते हैं अपना कंटेंट, सारा यूरिन यूरेटर के थ्रू यूरिनरी ब्लैडर में जाता है and then finally goes to the urethra. तो समझ आया? The urine forming in each kidney eventually enters a long tube which is known as ureter. Ureter जाता है यूरिनरी ब्लैडर में, यूरिनरी ब्लैडर पे प्रेशर बढ़ता रहता है बढ़ता रहता है, जब कलेक्ट होता रहता है यूरिन, और फिर हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम बोलता है कि अब जाओ वॉशरूम, जल्दी जाओ जल्दी जाओ और यूरिनेट करके आओ। This is how excretion happens. Now, what is artificial kidney and what is hemodialysis? Hemodialysis is when your kidneys don't function properly. आपको इतना तो समझ आ गया होगा कि किडनीज का फंक्शन करना कितना जरूरी है, क्योंकि ब्लड में से टॉक्सिसिटी ही हम बॉडी में से तब नाइट्रोजनस वेस्ट ही हम you know kidney के फंक्शन के थ्रू निकाल पा रहे हैं। सो, जब किडनी फंक्शन नहीं करेगी तो वो नाइट्रोजनस वेस्ट ब्लड में इकट्ठा होता रहेगा और हमारी बॉडी को हार्म करता रहेगा और इवेंचुअली डेथ भी हो सकती है। तो हेमोडायलिसिस का मतलब है, हेम का मतलब है ब्लड और डायलिसिस का मतलब है filtration. So it literally means blood का फिल्ट्रेशन। अब या तो आपकी किडनी बिल्कुल काम नहीं कर रही है, या तो आपकी किडनी बहुत कम काम कर रही है, या तो आपकी किडनी प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रही है, राइट। सो डिपेंडिंग अपॉन कि आपकी किडनी की क्या स्टेज है, आपका डायलिसिस भी उसी हिसाब से होता है। कुछ लोग होते हैं जिन्हें हफ्ते में दो तीन बार डायलिसिस पे जाना पड़ता है, जिनकी किडनी बिल्कुल काम नहीं करती है। कुछ लोग होते हैं जो महीने में एक बार डायलिसिस करा के भी काम चल जाता है। So it all depends. So ये डायलिसिस में आर्टिफिशियल किडनी का इस्तेमाल किया जाता है। ये आर्टिफिशियल किडनी हमारी नॉर्मल किडनी जैसी नहीं दिखती है। ये आर्टिफिशियल किडनी लंबी लंबी ट्यूब से मिलकर बनी हुई होती है। ये लंबी लंबी ट्यूब्स, वहां पे तो हमारे पास ब्लड कैपिलरीज का गुच्छा था, ग्लोमेरुलस था। यहाँ पे पतली पतली लंबी लंबी ट्यूब्स होती हैं जिनकी सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होती है, जिसके अंदर हम डायलाइजिंग फ्लूइड डालते हैं जो ब्लड की तरह होता है। नहीं आएगा समझ तो मैं डायग्राम बना के दिखाऊंगी। ऐसा दिखता है आपका हेमोडायलिसिस का डायग्राम। सिंपल लॉजिक सोचो, हमारे पास डायलाइजिंग फ्लूइड होता है which resembles blood in concentration और इन कॉम्पोजिशन। हमारी बॉडी में से गंदा खून निकाला जाता है क्योंकि हमारी किडनी अच्छे से फंक्शन नहीं कर रही है, तो ब्लड में क्या है, टॉक्सिन्स हैं। इस ब्लड को डायलाइजर में डाला जाता है। डायलाइजर क्या हो गई, वो मशीन हो गई जिसमें डायलिसिस हो रहा है। It is the machine जिसमें डायलिसिस हो रहा है। इस डायलाइजर के अंदर ऑलरेडी ये डायलाइजिंग फ्लूइड डला हुआ था। अब ये डायलाइजिंग फ्लूइड हमारे ब्लड की तरह ही कॉम्पोजिशन में होता है, तो हमारे गंदे खून को लगता है, जब वो इन पतली पतली ट्यूब से होके निकलता है ना, तो हमारे गंदे खून को निकलता है कि आसपास ये जो डायलाइजिंग फ्लूइड है ये तो ब्लड ही है, ये तो नॉर्मल ब्लड है। तो सारा का सारा गंदगी जो है हमारी टॉक्सिक ब्लड की, वो सारी डायलाइजिंग फ्लूइड में चली जाती है। सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन्स होती हैं सारी की सारी। अगर डायलाइजिंग फ्लूइड का कॉम्पोजिशन ब्लड जैसा नहीं होता तो डायलिसिस वर्क नहीं करता। सो we maintain की डायलाइजिंग फ्लूइड का concentration and composition is as similar as blood as possible. So everything goes to the dialyzing fluid और वो यहाँ पे इकट्ठा होता रहता है गंदा डायलाइजिंग फ्लूइड, और हम फ्रेश डायलाइजिंग फ्लूइड यहाँ से डालते रहते हैं। क्योंकि भाई ये मान लो आपका टॉक्सिक ब्लड है, टॉक्सिक ब्लड के आसपास डायलिसेट है या डायलाइजिंग फ्लूइड है, डायसिल स्पेलिंग गलत होगी बट समझ जाओ। अच्छा रुको, ये पाइप है, हमने टॉक्सिक ब्लड डाला, टॉक्सिक ब्लड के आसपास डायलाइजिंग सोल्यूशन था जो परफेक्ट ब्लड की तरह है, टॉक्सिक ब्लड की तरह नहीं है, परफेक्ट ब्लड की तरह है। तो ये सारा का सारा जो टॉक्सिन है वो इक्विलिब्रियम मेंटेन करने के लिए हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन जाएगा। ये जो सारा का सारा टॉक्सिन है ब्लड में, ये ट्रांसफर हो जाएगा डायलाइजिंग सोल्यूशन में, और ये हम एक बकेट में कलेक्ट करते रहते हैं और फ्रेश डायलिसिस सिमिलरली डायलाइजर में डालते रहते हैं। तो ब्लड क्लीन होता रहता है। टॉक्सिक ब्लड जब यहाँ से डायलाइजर मशीन से बाहर निकलता है तो it is called clean blood, क्योंकि उसकी सारी गंदगी डायलाइजिंग सोल्यूशन में चली गई है ना, और वो हम बॉडी में रिटर्न करते रहते हैं। तो कुछ टाइम लगता है इसमें, कुछ घंटे लगते हैं इसमें। This is known as haemodialysis and this is what I wanted to tell you. I hope इस डायग्राम के साथ आपको हेमोडायलिसिस पूरा समझ आ गया था। Next topic is very Chhotu topic which is organ donation and then excretion in human beings. Organ donation आपको नाम से ही समझ आ रहा है बच्चा, एक बहुत ही अच्छा काम होता है, एक जेनरस काम होता है जिसमें आप अपना ऑर्गन डोनेट करते हो। ऑर्गन ऑर्गन यूजुअली मरने के बाद डोनेट किया जाता है। आप अपनी मर्जी से भी कर सकते हो या फिर आप अपनी फैमिली की मर्जी से भी कर सकते हो। कई लोग होते हैं while they are even alive they make a pledge to certain organisation, government organised organisation, कि हमें अपने मरने के बाद ऑर्गन डोनेट करने हैं। सो, एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड होता है, यूजुअली डेथ के कुछ घंटों में ही आपको ऑर्गन डोनेट करने होते हैं, अदरवाइज वो ऑर्गन में भी टॉक्सिसिटी बढ़ जाती है और फिर वो ट्रांसप्लांट के काम नहीं आते। ऑर्गन डोनेशन से उन लोगों में उन लोगों को मदद मिलती है जिनमें वो पर्टिकुलर ऑर्गन काम नहीं कर रहा होता है। जैसे लिवर आप डोनेट कर सकते हो, you can donate your kidneys, you can donate your heart, you can donate your cornea, आंखों का रोशनी बेसिकली जिसे बोलते हैं ना, मैंने अपनी आंखें दान की हैं। So you can donate certain parts of a body, not all the parts of the body. कुछ चीजें हैं जो आप अलाइव भी डोनेट कर पाते हो, कुछ ऑर्गन्स हैं जो सिर्फ आप मरने के बाद डोनेट कर पाते हो। फॉर एग्जाम्पल हमारा जो लिवर होता है उसमें रीजेनरेटिव प्रॉपर्टी होती है, तो अगर उसका कुछ टुकड़ा आपने अपने किसी लव्ड वन को जिनका लिवर काम करना बंद कर गया था उन्हें डोनेट कर भी दिया है, तो वो कुछ हिस्सा जो है आपकी बॉडी में कुछ सालों बाद रिकवरी के बाद रीजनरेट हो जाएगा। सो आपकी बॉडी भी प्रॉपर फंक्शन करती रहेगी और उस कट लिवर से उनकी बॉडी की भी हालत अच्छे से मेंटेन रहेगी। किडनीज हमारी बॉडी में दो, एक पेयर होता है किडनी का, दो किडनीज होती हैं, तो एक किडनी भी ठीक ठाक फंक्शन कर देती है। तो कई लोग अपनी एक किडनी भी अपने लव्ड वंस को दे देते हैं जिनकी किडनी फंक्शन करना बंद कर देती है। तो किडनीज हो गया, कुछ टिश्यूज हो गए या कुछ लिवर का पार्ट हो गया, these things you can even donate while you are alive. Otherwise mostly organ transplantation happens जब ऑर्गन्स को किसी पर्सन की डेथ के बाद सर्जिकली रिमूव किया जाता है ऑर्गन डोनर की बॉडी से, और जो रिसिपिएंट होता है जिसे ऑर्गन की जरूरत होती है उसे दिया जाता है। ठीक है, this is how organ donation works.
Now, excretion in plants. Just like human beings produce uh, uh, toxic material, similarly plants also produce toxic material. और plants की body में तो इतना कोई बढ़िया mechanism भी नहीं है excretion का, फिर भी plant की body में liquid waste भी produce होता है, solid waste भी produce होता है और gaseous waste भी produce होता है। Gaseous तो आप जानते हो, oxygen भी कभी कभी plant के लिए gaseous waste में आता है, carbon dioxide भी कभी कभी depending upon the conditions carbon dioxide भी वेस्ट में काउंट हो जाता है और वाटर वेपर भी काउंट हो जाता है। तो ये सारा का सारा गैसियस वेस्ट जो है बच्चा, सी ओ टू, वाटर, एक second, C O two, water vapours and even oxygen, ये सब कुछ तो ट्रांसपिरेशन के थ्रू या स्टोमेटल ओपनिंग के थ्रू या लेंटिकल्स की ओपनिंग के थ्रू चला जाता है एनवायरमेंट में। So it evaporates. Now lenticels वहां पे प्रेजेंट होते हैं, जो ग्रीन ग्रीन स्टेम होती है ना, जब प्लांट नया होता है, जब वो वुडी ब्रांच नहीं होती है उसकी, तो वो ग्रीन पार्ट जो होता है स्टेम का, वहाँ पे लेंटिकल्स होते हैं, स्टोमेटा नहीं होता। और स्टोमेटा तो आपको पता है हर पत्ती के नीचे वाले एपिडर्मिस पे होते हैं। तो इससे गैसेस एक्सचेंज चला गया। लिक्विड एक्सचेंज जो है वो प्लांट की बॉडी से ट्रांसपिरेशन के थ्रू चला गया, इवेपोरेशन के थ्रू। इसके अलावा जो मोस्टली जो बहुत सारे सॉलिड वेस्ट होते हैं वो प्लांट में स्टोर होके रहते हैं, वो सॉलिड वेस्ट हमारे बहुत काम आता है। फॉर एग्जाम्पल कई सारी पत्ते जो ये गिरते हैं, ये जो एब्सिसिक एसिड की वजह से पत्ते गिरते हैं, फूल गिरते हैं, this is a form of you know getting rid of the parts of the plant body that the plant doesn't need. Then आप ये देख रहे हो, ये जो पत्तियों पे छोटी छोटी बूंदें आ रखी हैं, these बूंदें are nothing but excreted water. ये प्लांट की बॉडी में से जो रेजिन निकल रहा है, this is a form of excretion in plant. तो प्लांट अपने डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में एक्सक्रीशन करता है and this is what is excretion in plant is all in your syllabus, nothing more nothing less, and this was it. बच्चा इसके बाद मैंने यहाँ पे रीनल ट्यूब्यूल का एक पूरा चार्ट दे दिया है, ये आपके सिलेबस में नहीं है, मैं पहले ही बता दूं, this is extra. If somebody is interested in urine formation on a very higher level, you can go through it, but this was it from my side. Don't forget to collect this P D F from my telegram channel, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ और कमेंट्स में भी पिन कर दूंगी। और जो एक होमवर्क क्वेश्चन दिया था उसका आंसर बताना मत भूलना। हम लोग मिलने वाले हैं परसों, यानी कि थर्टीन्थ ऑफ मई को, we will do resources and development, क्योंकि मैं आपको एस एस टी भी पढ़ाती हूँ, तो यही मिलना शाम को सात बजे रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंट के साथ। Bye and tata and take care.